Hello brother and sister, once again welcome to our YouTube channel Learning By Interest. तो आज हम पढ़ेंगे class twelfth chapter number twelve atoms. तो ये क्या केमिस्ट्री पढ़ा रहे हो क्या? अरे नहीं, ये है physics. और ये आपको बुक खोलनी पड़ेगी, चैप्टर नंबर ट्वेल्व आप खोलोगे तो आपको पता लगेगा कि ये atoms यानी कि केमिस्ट्री का टॉपिक physics की टर्म्स में। जी हाँ, इसको हम टर्म्स ऑफ physics में पढ़ेंगे, मतलब कि कुछ ऐसी चीज़ें जो कि physics से रिलेटेड हैं केमिस्ट्री की, उनमें से एक चीज़ ये भी है। इससे पहले वाला भी ऐसा ही था और इसके बाद वाला जो कि न्यूक्लियस के बारे में होगा पूरा का पूरा, ये तो atoms के बारे में, अगला वाला न्यूक्लियस के बारे में होगा, यानी कि चैप्टर नंबर थर्टीन, उसको भी कवर करेंगे किसी वीडियो में। पर ये होने वाली आपकी पार्ट नंबर वन इस चैप्टर की, और जहाँ तक है दो से तीन पार्ट में ये चैप्टर भी ख़त्म हो जाएगा। तो देखो, सबसे पहला एक्सपेरिमेंट आता है हमारे पास रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट। आपने केमिस्ट्री में इसको बहुत अच्छी तरह से पढ़ा होगा, क्लास टेंथ में भी पढ़ा होगा, CLASS 11th में भी पढ़ा होगा, तो इसको समझाने की ज़रूरत तो नहीं, पर फिर भी समझा देता हूँ। तो देखो हुआ क्या था कि एक सबसे पहले तो यहाँ पर गोल्ड फॉइल ली गई थी पतली सी, और यहाँ पर दो ला दो बॉक्स या फिर दो चीज़ों से इसको अटैच कर दिया गया था, जिससे कि ये सीधी खड़ी रहे, ठीक है। बिल्कुल पतली फॉइल, इतनी पतली जितनी आप सोच सकते हो उससे भी ज़्यादा थिनेस्ट थिनेस्ट एक गोल्ड फॉइल ली गई थी। यहाँ से फिर एक लेड ब्रिक्स का एक ग्रुप बनाया गया था, यहाँ पर से अल्फ़ा पार्टिकल्स को निकाला गया था, मतलब कि बीम ऑफ अल्फ़ा पार्टिकल्स को इस पर डाला गया था। जब इस पर फॉल हुई लाइट तो उसके बाद क्या देखने को मिला उनको, उनको कुछ रिफ्लेक्शंस देखने मिले, कुछ आगे चली गई यानी कि सीधे चली गई, कुछ रिफ्लेक्ट हो गई इस तरफ को, कुछ इस तरफ को, कुछ इस तरफ को, कुछ छोटे एंगल को और कुछ बड़े एंगल्स को, ठीक है। और इससे उन्होंने कुछ चीज़ों के बारे में बताया, कुछ atoms की चीज़ों के बारे में बताया, उसको हम देखते हैं इन पॉइंट्स के तरीकों से। तो देखो, when alpha particles are bombarded on gold foil, तो जब अल्फा पार्टिकल्स बॉम्बार्डमेंट हुई गोल्ड फॉइल पे तो क्या देखने को मिला हमको, most of alpha particle pass straight without any deviation, it means most part of atom is hollow. तो देखो सबसे पहला पॉइंट इसमें निकला कि बहुत सारी बीम ऑफ लाइट तो सीधी चली गई, बिल्कुल सीधी चली गई, डिफ्लेक्ट हुई ही नहीं इधर उधर, सीधी सीधी चली गई। तो इससे पता लगाया गया कि अगर सीधी सीधी जा रही है तो यानी कि atom तो बहुत ज़्यादा खाली है, बहुत ज़्यादा खाली है, मतलब बहुत ज़्यादा स्पेस उसकी सिर्फ खाली खाली है, उसमें कुछ नहीं है, ठीक है। Then few alpha particles are deviated through their path through small angle, it indicates that there must be some positive charge within atom. तो इन्होंने नेगेटिव छोड़ा था, इसलिए डेविएट जब हुआ तो उनको समझ आया कि कुछ पॉजिटिव चार्ज तो है इसके पास, पर कम एंगल में डेविएट हो रही थी, यानी कि कम पॉजिटिव चार्ज है आउटर आउटर वाले सरफेस पे, ठीक है। Then very few alpha particles are deviated through the angle greater than 90 degree. It indicates that the positive charge of atom is massive particle. तो यानी कि कुछ जो मतलब कि पार्टिकल्स थे, अल्फा पार्टिकल्स थे, वो 90 डिग्री एंगल में डेविएट हुए, 90 डिग्री एंगल में। इससे पता लगा कि जो मैस मैसिव जो कि पॉजिटिव चार्ज है वो यहाँ पर है, इस atom के अंदर है मैसिव पॉजिटिव चार्ज, या फिर इस गोल्ड फॉइल में जो atoms हैं उनके पास सबसे पहली चीज़ तो बहुत ज़्यादा स्पेस खाली है, पर जहाँ पर स्पेस है वहाँ पर जो एरिया है, बाहर वाला एरिया है वहाँ पर तो कम पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है। देन उसके बाद कुछ एरिया ऐसा भी है, बहुत छोटा एरिया ऐसा है जिसमें बहुत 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 ज़्यादा क्या है, पॉजिटिव चार्ज है, क्योंकि वो 90 डिग्री में उसको रिफ्लेक्ट कर रहा था, डिफ्लेक्ट कर रहा था, ठीक है। Extremely few alpha particles near the centre line retraces their path. It conclude that total positive charge and mass, mass of atom is concentrated at the center of atom in a tiny sphere. This is called nucleus. तो देखो फिर इन्होंने देखा कि बहुत कम, बहुत कम मतलब एक मिलियन में दस ऐसे वाले रेशियो में कुछ अल्फा पार्टिकल्स वापस आ रहे थे, वापस यानी कि 180 डिग्री के पास में। तो यानी कि इनको पता लग गया कि कुछ ना कुछ तो देखो, सबसे पहले तो इतना बड़ा अगर atom है तो इसका न्यूक्लियस इतना छोटा होगा जो आप देख भी नहीं सकते, ठीक है, एक पॉइंट से भी छोटा न्यूक्लियस होगा, ठीक है। तो उनको पता लगा कि एक बहुत छोटा सा एरिया ऐसा है जहाँ से, जहाँ पर पूरा का पूरा मास atom का कॉन्सेंट्रेटेड है और वहीं पर सबसे ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज भी है, और देखा जाए तो सब कुछ वहीं पर है, और बाकी का जो एक एरिया है वो सिर्फ एक स्फेयर है, ठीक है, यानी कि वो सिर्फ एक खाली एरिया है, हॉलो एरिया है, ठीक है। तो इससे इनको ये पता लगा और उन्होंने उसका नाम न्यूक्लियस रख दिया। तो ये कुछ ऐसा हुआ था वहाँ पर। देखो ये एक atom है, ठीक है, atom है, तो यहाँ पर मतलब कि atom के अंदर न्यूक्लियस है, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे ही अल्फा पार्टिकल्स उन आए, ठीक है, बहुत सारे तो ऐसे ऐसे निकल गए बिना कुछ टच के निकल गए, पर कुछ कुछ थोड़ा थोड़ा डिफ्लेक्ट हुए, यानी कि पॉजिटिव चार्ज तो है, पॉजिटिव चार्ज तो है, क्योंकि नेगेटिव बीम थी, बीम ऑफ लाइट थी, तो यानी कि डिफ्लेक्ट हो रही है, यानी कि पॉजिटिव चार्ज तो है। सेम सेम चार्ज होते हैं तो रिपेल करता है, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पर डिफ्लेक्शन हो रहा है, बहुत सारों ने क्या किया, नाइन्टी नाइन्टी भी गए, बहुत सारे नाइन्टी नाइन्टी गए, बहुत कम, मतलब कि ये रेशियो कम होता जा रहा है एक तरह से। ये सबसे ज़्यादा रेशियो था जो कि हॉलो था। देन आता है नेक्स्ट रेशियो जो थोड़ा थोड़ा डेविएट हो रहा था। देन रेशियो आता है जो 90 डिग्री पे डेविएट हो रहे हैं, बहुत कम, बहुत कम, मिनिमम से मिनिमम। जो देखो आप एक चीज़ देख रहे होगे, ये कोई भी टच नहीं कर पा रहा, टच नहीं कर पा रहे थे, ये सिर्फ, अ, थोड़े से एक एंगल से ही डेविएट कर जा रहे थे, टच नहीं कर रहे थे। इस, इससे, इससे एक्यूरेट डिस्टेंस हम नहीं बता पा रहे थे कि कितना अंदर, कितना डिस्टेंस होगा एक एटम और एक न्यूक्लियस के बीच में, वो उस टाइम पे एक्यूरेट नहीं बता पा रहे क्योंकि ये टच नहीं कर पा रहा, ठीक है। देन कुछ तो डेविएट हो जाते यहीं पर से, मतलब कि एकदम 90, मतलब one three, one eighty degree से कुछ डेविएट हो रहे थे। पता लग रहा था कि न्यूक्लियस में भाई कुछ तो है, बहुत, अ, अच्छी चीज़ है न्यूक्लियस, जिसमें बहुत सारा मास भी है, बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज भी है, और जो है इसी में है, बाकी जितना भी स्फेयर है वो पूरा पूरा हॉलो है। तो पिछले दो डायग्राम से तो हमको समझ आ गया कि रदरफोर्ड भैया क्या चाहते थे, ठीक है, क्या बताना चाहते थे। देन आता अपना graphical representation of alpha particles and their scattering. तो ये देखो, ये एक और ग्राफ आ गया, यहाँ पर नंबर ऑफ पार्टिकल स्कैटर्ड और यहाँ पर स्कैटरिंग एंगल यानी कि थीटा के बारे में बताया। तो ये देखो, ये डिक्रीज होता जा रहा है। इससे क्या होता है, from from graph it is clear that alpha particle which do not scatter or scatter through small angle are very large and that of scatter through large angle are very less. तो इससे आपको देखने, देखने को मिलता है कि जो अल्फ़ा पार्टिकल मोस्टली थे वो बहुत कम एंगल से, एंगल यहाँ पर कितना होगा, यहाँ पर एंगल बहुत कम होगा, तो यानी कि बहुत कम एंगल से, मतलब कि डेविएट करे ही नहीं, बहुत सारे थे ऐसे अल्फ़ा पार्टिकल। और जो, जो जिनका थीटा ज़्यादा था वो कितने कम थे, तो आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा डिफरेंस है। तो यहाँ पर ये जो है इस ये शो कर रहा है कि इतने सारे पार्टिकल्स अनडेविएटेड चले गए, सीधे सीधे निकल गए, और ये शो कर रहा है कि कितने कम, तो इसके मुकाबले कितना कम है, आप देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। और फिर आता है वो जो मैंने बताया था ना कि वो टच नहीं कर पा रहे थे और टच किए बिना ही वापस जा रहे थे, है ना, न्यूक्लियस को टच नहीं कर पा रहे थे, इसलिए एक्यूरेट डिस्टेंस नहीं बता पा रहे थे। तो उस जो, जो छोटा सा डिस्टेंस था हमारा, जो कि हमने अभी अभी डिस्कस किया था, उस डिस्टेंस को बोलते हैं क्लोजेस्ट अप्रोच या फिर मिनिमम अप्रोच, जो कि मिनिमम क्लोजेस्ट जितना जा सकता था एक अल्फ़ा पार्टिकल या फिर कोई भी एक बीम ऑफ लाइट का पार्टिकल उसके न्यूक्लियस के, उसको बोलते हैं क्लोजेस्ट अप्रोच, और उसका एक फॉर्मूला होता है, उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो it is the shortest distance of alpha particle from the nucleus of atom at which alpha particle retraces its path at the distance kinetic energy of the alpha particle becomes equal to the electrostatic potential energy of alpha particle. Therefore, at shortest distance, kinetic energy is equal to potential energy. तो इसमें रीज़न भी बता दिया कि ये क्यों नहीं टच कर पा रहा था, क्योंकि उसकी जो काइनेटिक एनर्जी थी अल्फा पार्टिकल की वो उसकी इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल के बराबर हो रही थी। तो काइनेटिक और पोटेंशियल एनर्जी जब बराबर हो गई तो वो आगे मूव ही नहीं कर पा रहा था, इसलिए वो वापस जा रहा था। समझ गए? तो ये हो रहा था वहाँ पर। और उससे हमारा एक फॉर्मूला आया, तो के की वैल्यू हमने पुट की, कौन सी वाला, ये कौन सा इक्वेशन लग रहा है आपको, तो के इज इक्वल टू वन अपॉन में four pi epsilon naught two E, two E किसके लिए, इलेक्ट्रॉन के लिए, जेड ई अल्फा पार्टिकल के इलेक्ट्रॉन के लिए, अपॉन में आर नॉट डिस्टेंस, ठीक है, जो मिनिमम डिस्टेंस है उसको आर नॉट होगा। तो इससे हमने आर नॉट निकाला और आर नॉट की ये इक्वेशन आ गई हमारे पास। तो R naught is equal to two Z E का स्क्वायर अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट के। तो इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इससे हमको आइडिया मिल गया कि न्यूक्लियस का साइज कितना ten to the power minus fifteen in metres होगा, ठीक है। देन इम्पैक्ट पैरामीटर, ये क्या होता है? It is the perpendicular distance of the velocity vector of alpha particle. तो कुछ परपेंडिकुलर भी जा रहे थे ना, तो उनको, उनको किस उस डिस्टेंस को मेजर करने के लिए हमने निकाला इम्पैक्ट पैरामीटर। हम उसका निकालते हैं कितना इम्पैक्ट पड़ रहा है उस अल्फा पार्टिकल पे, vector of alpha particle from the central line of the atom. तो इससे भी हमको पता लग गया डिस्टेंस कितना, perpendicular distance. It gives the idea of size of atom. तो इससे हमको साइज ऑफ atom यानी कि न्यूक्लियस और atom के बीच का डिफरेंस के बारे में पता लगता है। तो उसके लिए भी एक formula, B is equal to Z E square cot theta by two upon में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट के। तो ये सब आपको लर्न करने वाली चीज़ें हैं, इसको समझाने में कोई, कोई मतलब ही नहीं इसका, क्योंकि इसको समझाएंगे क्या फिर। देखो तो इसमें क्या करना है, आपको कुछ नहीं करना है, एक तरीका मैं बता देता हूँ कि इसको और इसको वाली इक्वेशन कंपेयर करो। तो इसका जो ये जो है ना डिनोमिनेटर, ये तो सेम है, तो इससे तो आपको ये तो फ्री रहोगे। देन जेड ई का स्क्वायर भी और जेड ई का स्क्वायर भी ये भी सेम है, बस डिफरेंस क्या हुआ कि यहाँ पर टू हटा दो और इसकी जगह कॉट थीटा बाय टू लिख दो, बस इतना सा डिफरेंस है। और आर नॉट और बी आपको दोनों पता लग जाएंगे, ठीक है। देन आते हैं रदरफोर्ड मॉडल की तरफ। तो रदरफोर्ड मॉडल क्या बोलता है, तो रदरफोर्ड जी ने बहुत सारे मॉडल्स दिए थे और एक मॉडल उनका इसके लिए था। According to this model total positive charge and mass of atom remains in nucleus. वही चीज़ कि, अ, जो भी टोटल मास होता है, जो भी टोटल चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, वो एक बहुत छोटी सी जगह न्यूक्लियस में है, ठीक है। Electron revolve around the nucleus in circular path. यहाँ गलती कर गए भैया जी। इन्होंने बताया कि इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करता है around the nucleus in circular path randomly. ये देखो ना, ये, ये जो इन्होंने बोल दिया कि आवारा है, इलेक्ट्रॉन एक आवारा है, ये इन्होंने गलती कर दी, उन्होंने डिसरिस्पेक्ट कर दी यार इलेक्ट्रॉन की। इलेक्ट्रॉन को बुरा लग गया, उसने बोला अगर आप मेरे बारे में जानते नहीं तो आप बोल कैसे सकते हैं आप मेरे बारे में गलत, तो मैं आपकी थ्योरी को गलत करवाऊंगा, देखते जाओ कैसे। एंड एमिट द एनर्जी, और यहाँ पर भी पकड़े गए, तो उन्होंने बोला कि एमिट भी करता है एनर्जी, ठीक है। तो फिर बाकी साइंटिस्ट जब बै-, बैठे थे, सुन रहे थे, बोल रहे थे बोल लो बेटा बोल लो, जितना बोलना है रदरफोर्ड भैया बोल लो बोल लो, फिर हम बताते हैं आपको कि आपकी गलती कहाँ हो रही है। तो इन्होंने बताया कि पहले तो रैंडमली घूम रहा है, अ, ये क्या बोलते हैं एट, अ, atom, ठीक, अ, इलेक्ट्रॉन है ना, रैंडमली पहले तो घूम रहा है, देन आता है कि वो एमिट भी कर रहा है एनर्जी। तो जब रैंडमली वो घूम रहा है atom के अंदर, इलेक्ट्रॉन भी, अ, मतलब एनर्जी भी एमिट करते जा रहा है इलेक्ट्रॉन, तो इससे उन्होंने पता लगाया कि भैया अगर ऐसा हो रहा है तो इसका मतलब कि उसका एक टाइम तो ऐसा आएगा कि सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से उसकी पूरी एनर्जी खत्म हो जाएगी। जैसे ही उसकी पूरी एनर्जी खत्म हो जाएगी तो वो तो न्यूक्लियस में गिर जाना चाहिए और इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस में गिर गया तो पूरा atom खत्म। तो ये क्यों नहीं हो रहा है ना। तो ऐसे सारी चीज़ें खत्म हो जानी चाहिए क्योंकि सारी चीज़ें atom से बनी होती हैं, है ना। स्मॉलेस्ट एंटिटी, स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है, atom है अपनी। तो देखो फिर क्या बताया उन्होंने, centripetal force required for the circular motion of the electron is provided by electrostatic force between electron and proton. तो उन्होंने बताया कि एफ सी यानी कि force, centripetal force is equal to, uh, force of ये ई, ठीक है, एफ ई। तो एम वी स्क्वायर अपॉन में आर और is equal to one upon में four pi epsilon naught E E upon में आर स्क्वायर। तो ये कौन सी इक्वेशन है, ये कौन सी इक्वेशन है, ये अपनी वही कूलम्ब्स लॉ वाली इक्वेशन, वन अपॉन में फोर पाई यानी कि के क्यू वन क्यू टू, तो यहाँ पर चार्ज है तो ई ई अपॉन में आर स्क्वायर डिस्टेंस बिटवीन। तो ये आ गया अपने पास फॉर्मूला, बहुत important formula, M V square is equal to E square upon में four pi epsilon naught R. तो ये अपना फॉर्मूला आ चुका है और ये है सबसे अच्छा फॉर्मूला, इसी से अब आगे की कहानी चलने वाली है। तो ये देखो, ये तो हमारे पास क्या आ गई, एम वी स्क्वायर, ठीक है। तो अब, अब निकालेंगे energy of electron in Rutherford model. तो उन्होंने एनर्जी भी निकाली थी, तो उसके बारे में डिस्कस करते हैं। सो, तो देखो सबसे पहले हमको उसके लिए ज़रूरत पड़ेगी काइनेटिक एनर्जी यानी कि हाफ एम वी स्क्वायर, और इसको पुट कर देंगे इस इक्वेशन में। तो अब इसको, इसकी हमारे पास एन-, एनर्जी आ जाएगी। तो यानी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, K is equal to half E square, क्योंकि एम वी स्क्वायर तो हमारे पास था ना, तो एम वी स्क्वायर की हमने वैल्यू पुट कर दी, ई स्क्वायर अपॉन में four pi epsilon naught R, ठीक है। तो आर भी पता है आपको, एप्सिलॉन नॉट भी पता है, फोर पाई भी पता है, ई स्क्वायर भी पता है। देन अब क्या करेंगे, अब फिर उसके बाद हमको यू निकालना पड़ेगा, यानी पोटेंशियल एनर्जी भी निकालनी पड़ेगी। तो कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है। तो इसमें करना क्या, इसमें क्या करना है कि इसमें एक इलेक्ट्रॉन नेगेटिव हो जाएगा, तो उसकी वजह से क्या उसकी वजह से माइनस का ई स्क्वायर अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा। और ये लो, ये भी आ गया अपने पास, यू भी आ गया। और इसमें क्या था, इसमें हाफ था, इसमें फुल है, देख के पता लग रहा है ना। अगर हम देखो, अगर हम इसको सेपरेट करना चाहें तो हम एक चीज़ से कर सकते हैं, ऐसे कर सकते हैं कि देखो ये है हाफ, तो हाफ को अलग कर दो और ये ई स्क्वायर अपॉन में four pi epsilon naught R को अलग कर दो, इसमें भी ई स्क्वायर अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नॉट को आर को अलग कर दो, ठीक है। तो इससे क्या पता लगता है, इनको जब हम कंपेयर करेंगे तो हमको देखने को मिलता है कि ये तो पूरा डब्बा है, इसको अगर एक बॉक्स बना तो ये पूरा डब्बा एनर्जी लेके जा रहा है और ये आधी डब्बा एनर्जी है, देखो ना आधा डब्बा ना हाफ हो जाएगा ना, ये हाफ हो गया, ये फुल हो गया, तो यानी कि पोटेंशियल एनर्जी ज़्यादा है, काइनेटिक एनर्जी कम है, सीधी सी चीज़। और इससे हमको टोटल एनर्जी निकालनी है तो टोटल एनर्जी भी ये देखो आधा डब्बा आ गई, आधा डब्बा पर किसका, नेगेटिव का, क्योंकि नेगेटिव का पलड़ा भारी है भैया, है ना। ये पूरा है, पूरे में से आधे को माइनस कर दो तो नेगेटिव आएगा, है ना, नेगेटिव में से पॉजिटिव को माइनस कर दो कितना आएगा, नेगेटिव ही आएगा, और नेगेटिव में आंसर आ गया अपना। और इसी को इन तीनों एनर्जीज को एक को आप लर्न कर लो, दोनों बाकी की आ जाएंगी। इसको कर लो तो इसका आधा आधा ये हो जाएगा, एक आधे में माइनस होगा तो वो टोटल एनर्जी हो जाएगी, एक आधा प्लस का होगा तो वो काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी। Total energy is negative, it means electron remains bounded with the nucleus along. Also magnitude, uh, magnitude of the total energy is equal to kinetic energy and the potential energy is double of the total energy. तो देखो इससे क्या पता लगता है हमको, सबसे पहली चीज़ कि नेगेटिव है टोटल एनर्जी, तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन तो हमेशा ही बाउंडेड रहेगा न्यूक्लियस से, नेगेटिव है ना, और न्यूक्लियस में तो पॉजिटिव होता है, मतलब न्यूक्लियस में नहीं प्रोटॉन होते हैं उसमें तो पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होगा कि ये हमेशा बाउंडेड रहेगा क्योंकि टोटल एनर्जी तो नेगेटिव है इलेक्ट्रॉन की, ठीक है। इलेक्ट्रॉन की बात चल रही है ना, एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन की बात चल रही है। और काइनेटिक एनर्जी हमें, अ, किससे, पोटेंशियल एनर्जी से आधी है, आधी है पोटेंशियल एनर्जी से, यानी कि, अ, potential energy double of kinetic energy है, ठीक है। देन आते इसके ड्रॉबैक्स। तो देखो मज़े तो बहुत उड़ाए रदरफोर्ड भैया ने, बताया भी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें और मज़े ही बहुत उड़ाए इलेक्ट्रॉन के, और मजाक तो बहुत ही उड़ा दिया, तो उसकी वजह से इलेक्ट्रॉन दुखी था। उसने फिर आगे बोहर भैया को बोला कि यार इनका, इनका भी मजाक बनाओ थोड़ा सा, है ना, इन्होंने मेरा मजाक बहुत ज़्यादा बनाया, अब इनके मजाक की बारी है। तो उन्होंने निकाल दिया कुछ ड्रॉबैक्स। तो ड्रॉबैक्स ऑफ रदरफोर्ड मॉडल क्या थे जब बोहर मॉडल आया तो, तो सबसे पहला ड्रॉबैक था, according to Rutherford electron revolve around the nucleus in random orbit continuously, since it is accelerated charge it emits energy continuously in form in form of electromagnetic wave. In this way it will jump into the nucleus. It means Atom is not stable which is wrong. तो इसका मतलब उन्होंने बताया था कि रैंडमली आवारागर्दी करता रहता है, atom के अंदर अपनी मन की चलाता है इलेक्ट्रॉन और यहाँ वहाँ घूमता रहता है, तो उसके, उसकी वजह से वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स निकालेगा, एनर्जी अपनी रिलीज करेगा, एमिट करता रहेगा एनर्जीज कॉन्टीन्यूसली, और उसकी वजह से क्या देखा जाएगा, उसकी वजह से देखा जाएगा कि वो तो जंप कर सकता है एक उससे एक neutron, neutron it means atom is not stable, और इसकी वजह से जब वो जंप कर सकता है एक उससे एक, एक जगह से दूसरी जगह, तो उसका मतलब कि जो हमारा न्यूक्लियस है, मतलब कि जो हमारा atom है वो स्टेबल नहीं है। और उस एक और चीज़ कि इन्होंने जब इसका स्पेक्ट्रम निकाला, स्पेक्ट्रम है ना, तो इसका कॉन्टीन्यूस स्पेक्ट्रम आना चाहिए, बट, बट इसका तो लाइन स्पेक्ट्रम आ रहा था, तो इस ये चीज़ भी गलत, क्योंकि कॉन्टीन्यूस एनर्जी निकालेगा तो कॉन्टीन्यूस आ, आना चाहिए स्पेक्ट्रम पर। Atom must have continuous spectrum but practically it has line spectrum. तो लाइन स्पेक्ट्रम और, अ, कंटिन्यूस स्पेक्ट्रम आपने इलेवेंथ में अगर ध्यान से पढ़ा होगा तो पढ़ा होगा। लाइन स्पेक्ट्रम में क्या होता है कि एक जगह पहले कोई कलर होगा, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, विबग्योर रहता है ना, तो एक कलर, दो कलर, तीन कलर, मतलब लाइन की तरह होता है, बीच बीच में ब्लैक ब्लैक होता है, बीच बीच में ब्लैक ब्लैक होता है। और कंटिन्यूस में बिल्कुल कंटिन्यूस रहता है, एक भी जगह टूटा नहीं होता, और लाइन वाले में टूटे टूटे रहते हैं पूरे पूरे पार्ट। तो ऐसा देखो, और हमको देखने को मिला लाइन वाला, यानी टूटा टूटा वाला, यानी कि कभी कभी एनर्जी रिलीज करता है, कभी कभी नहीं करता है, ठीक है। इस, इससे तो हमको ये पता लगता है। और इन, इनका बताना था कि हमेशा एनर्जी रिलीज करता है, क्योंकि उसको तो घूमना है ना यहाँ से वहाँ, है ना, यहाँ से वहाँ घूमना है तो बाइक में पेट्रोल तो चाहिए होगा ना, और अगर कभी कभी पेट्रोल डलवाओगे तो यानी कभी कभी जाओगे, और अगर डेली डलवाओगे तो डेली जाओगे कहीं ना कहीं, ठीक है। तो इसी के साथ ये वीडियो हमारी होती है ख़त्म। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में और फिर देखेंगे postulates of Bohr model. Bye bye.